Hello students, hope you all doing great in your studies. बेटा सबका एक ख्वाब है अभी कि 2024 का जो neet है उसको हम बहुत अच्छी रैंक से और बहुत अच्छे मार्क्स से स्कोर करें, है ना। अब ऐसा चाहिए है आपको तो अपनी पढ़ाई को एक सिंक्रोनाइज मैनर में, एक इफेक्टिव मैनर में करनी पड़ेगी। तो आज हम थोड़ा सा ये डिस्कस करेंगे बेटा कि क्या वो टेक्निक्स हैं, क्या वो तरीके हैं जिससे आप अपनी पढ़ाई में चार चांद लगा सकते हैं। मतलब होता है ना कि हम पढ़ तो रहे हैं बट किस डायरेक्शन में पढ़ना है, किस तरह से पढ़ना है, ये सारी चीज़ें हम आज थोड़ा डिस्कस करेंगे। और ये भी बताएंगे आपको कि क्या वो टॉपिक्स हैं जिनको ज़्यादा ध्यान देना है, किस तरह से ध्यान देना है, कैसे कैसे नोट्स बनानी है, सारी चीज़ें आज हम देखेंगे। तो बहुत अच्छे से आपको आज समझ में आने वाला है कि अपनी पढ़ाई को biology में, मेनली जूलॉजी, biology, बॉटनी में किस तरह से कवर करना है, ठीक है। तो बेटा सबसे पहले तो कोई भी पढ़ाई हो, ठीक है, आप कुछ भी पढ़ रहे हो, उस पढ़ाई में मेन होता है आपका क्या, सेल्फ कॉन्फिडेंस। अगर आपके पास सेल्फ कॉन्फिडेंस है, मतलब आप जो भी पढ़ रहे हो उसके बारे में आपको पता है कि भाई ये टॉपिक मुझसे अच्छा किसी को नहीं आता, मुझसे अच्छा कोई नहीं कर सकता, इसमें से जितने भी क्वेश्चन बनेंगे मैं वो सारे कर लूंगा, ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए। बहुत बच्चे क्या करते हैं, पढ़ तो लेते हैं, कॉन्फिडेंस नहीं बना पाते। बहुत बच्चे बोलते हैं मैम हम ये भूल रहे हैं, ये भूल जाएगा, ये नहीं हो पाएगा, अरे ये कैसे समझेंगे, है ना। तो ऐसा कुछ नहीं करना है, जो भी पढ़ो सॉलिड पढ़ो, अच्छा पढ़ो, क्वेश्चंस करने हैं ताकि आपका कॉन्फिडेंस बने। तो सबसे पहले कि हमने जो पढ़ा है उस पर कॉन्फिडेंट रहना है, समझ में आए ना। तो कॉन्फिडेंस सबसे बड़ी चीज़ है। अगर हम आगे देखें बेटा, और भी बहुत सारी चीज़ें होती है, जब आप प्रिपरेशन करते हो तो बहुत सारी चीज़ें होती है। भाई हमारे पास रिसोर्सेज की कमी है, बहुत बच्चे ऐसा बोलते हैं ना, हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास ये बुक नहीं है, ये कंटेंट नहीं है, ये नोट्स नहीं है, फ़ोन नहीं है, भाई हम कहाँ पर लेक्चर्स देखें। तो ये सारी चीज़ें होती है। बहुत बच्चे बोलते हैं भाई हमारे पास तो पैसे ही नहीं है, हम क्या करें। तो बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस होते हैं ना, हमारी तबीयत खराब है, देखो इसका सर दुख रहा है, है ना, बोलते हैं ना हमारी तबीयत खराब है, हम नहीं पढ़ सकते आज। बहुत सारे एक्सक्यूजेस देते हैं और एक्सक्यूजेस वही लोग देते हैं जिनको कुछ करना ही नहीं होता, ठीक है, जो अपनी जिम्मेदारी अपने एक्सक्यूजेस को दे देते हैं कि भाई इनकी वजह से नहीं कर पा रहे, ठीक है। एक्सक्यूजेस सबके लाइफ में होते हैं, उन सारी चीज़ों को, उन सारे डिस्ट्रैक्शन को, वो सारी चीज़ें आपको साइड में रख के क्या करना है, पढ़ाई करनी है, ठीक है। और ये सारे डिस्ट्रैक्शंस अगर आप साइड में रखोगे तो माइंड में सिर्फ पॉजिटिविटी रहेगी, समझ में आया ना। तो एक पॉजिटिव एटीट्यूड रखना है कि ये डिस्ट्रैक्शंस हैं, ये ठीक है, ये जो भी है, इनसे हमें दूर रहना है और एक पॉजिटिव एटीट्यूड रखना है। पॉजिटिव एटीट्यूड मतलब क्या होता है, हर चीज़ पॉजिटिव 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 ऐसा नहीं होता। पॉजिटिव एटीट्यूड मतलब होता है कि कोई भी चीज़ अगर हमारे पास नहीं है तो उस जो चीज़ नहीं है उसकी एब्सेंस में हम उसको फेलियर की तरह ना लें, उसको अपॉर्चुनिटी की तरह नहीं लें कि भाई ये नहीं है हमारे पास, ये तो है, ठीक है। एक ग्लास है वो आधा भरा है या आधा खाली है, ये देखने का नजरिया होता है। कुछ बच्चे बोलेंगे कि भाई आधा खाली है, कुछ बोलेंगे आधा भरा है, तो ये नजरिया थोड़ा सा बदलना है, ठीक है। यही होता है आपका पॉजिटिव एटीट्यूड कि आपके पास जो है वो बहुत सफिशिएंट है और उसी में आप बहुत अच्छा कर सकते हो। अब कैसे अच्छा कर सकते हो देखो बेटा, तो किस तरह से पढ़ाई करनी है biology की अगर हम बात करें, किस तरह से पढ़ाई करनी है। सबसे पहला पॉइंट, आपकी जो एनसीईआरटी है, एनसीईआरटी ही आपकी भगवान है neet के लिए, बायो के लिए बोल रही हूँ मैं, है ना। एनसीईआरटी में इलेवन ट्वेल्थ की सारे कॉन्सेप्ट्स आपको रट डालने हैं। रट डालने मतलब घोल के पी लेने हैं। लाइक आपको सब कुछ पता होना चाहिए कि इस पेज नंबर पे ये लिखा है, इस चैप्टर में ये ये है, ये ये डायग्राम्स है, मतलब ऑल ओवर आपको लाइन से लाइन एनसीईआरटी में सब कुछ पता होना चाहिए। समझ में आए ना? तो एनसीईआरटी के हाथ जोड़ा करो और उसको पढ़ाई किया करो बहुत अच्छे से। अब कैसे पढ़ना है बेटा, सबको पता है, ठीक है, ये बात तो सबको भी पता है कि एनसीईआरटी भगवान है, एनसीईआरटी से ही चीजें आती है। अबाउट 99% जो पेपर है आपका एनसीईआरटी से ही बनता है। समझ में आया ना, किससे बनता है बेटा? एनसीईआरटी से, ठीक है। 99% बोल रही हूँ, पूरा ही हो गया एक तरह से। और अभी आखिरी के कुछ सालों के पेपर देख लो, 2-3 साल के सारे जितने क्वेश्चन है, 90 क्वेश्चन आपके कहाँ से बने हैं? एनसीईआरटी से ही बने हैं, ठीक है। एक भी क्वेश्चन आपको बाहर के नहीं दिखेंगे। अब देखो biology में स्कोर करना कितना आसान हो जाता है, सिर्फ क्या करना है, एनसीईआरटी। अब आपने सोचा होगा कि बहुत बच्चे हैं जिनके 360 आउट ऑफ 360 आ जाता है, जिनके भाई 200 पे ऐसे ही अटक जाते हैं मार्क्स, तो क्या होता है, कंटेंट तो वही है, फिर क्यों नहीं कर पा रहे वो बच्चे? जब हमें पता है कि इतनी ही चीज़ें हैं तो फिर क्यों नहीं कर पा रहे? That means कि उनके पढ़ाई करने का तरीका सही नहीं है, एनसीईआरटी को पढ़ने का तरीका सही नहीं है। तो हम देखेंगे बेटा कि क्या है तरीका, किस तरह से पढ़ना है। पहले तो लाइन टू लाइन एनसीईआरटी, आपकी एनसीईआरटी की हर एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा बेटा डायग्राम्स को देखो, ये डायग्राम्स कुछ बने ना आपके एनसीईआरटी के ही डायग्राम्स है, ठीक है। डायग्राम्स को बहुत अच्छे से समझना है, क्या करना है, बहुत अच्छे से। कहाँ क्या लेबलिंग है देख रहे हो ना, कहाँ क्या लेबलिंग है, कहाँ चीजें कैसे लिखी है, क्यों लिखी है। यहाँ पर ये जो लेबलिंग्स हैं इनकी समरी भी दी है, समरी मतलब इनका कंटेंट भी है, थ्योरी भी है, तो थ्योरी को मैच कराना है, ठीक है। बहुत सारी चीजें हैं एनसीईआरटी में पढ़ने के बैठो तो, ठीक है। तो सबसे पहला क्या होना चाहिए, डायग्राम्स, क्योंकि देखो बायो में क्या होता है ना, डायग्राम्स मस्ट होते हैं। अगर आपको डायग्राम है, फिजियोलॉजी पढ़ रहे हो, एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर्स पता है, डायग्राम अगर आपको अच्छे से ध्यान है तो थ्योरी थोड़ी आसान हो जाती है ना, समझना आसान हो जाता है। अगर आप याद करते हो चीज़ों को, रट लिए तो रटी हुई चीज़ें क्या होती है बेटा, भूल जाती है। मैं लगभग हर बच्चों को यही सलाह देती हूँ कि याद करने के बजाय आप फोकस किया करो अपने डायग्राम्स पे, तो जब डायग्राम्स आप देखोगे ना बार बार तो आपको थ्योरी भी याद होगी। तो डायग्राम एक भी नहीं छोड़ना है एनसीईआरटी में, जो भी जैसा भी छोटा बड़ा कुछ भी डायग्राम है सब कुछ पढ़ना है, सब कुछ, ठीक है। देख रहे हो ना, जैसे ये डायग्राम्स हैं, एक प्रॉपर लेबलिंग पढ़नी दे देते हैं आपको ए बी सी डी करके, आपको लेबल करना है, तो डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक पॉइंट हम क्या, हमने क्या देखा कि डायग्राम्स को बहुत अच्छे से पढ़ना है। दूसरा बेटा, ये भी आपके कुछ डायग्राम्स हैं जिनमें न्यूमेरिकल्स भी बनते हैं, जिनमें बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं, तो डायग्राम ध्यान रखना है, बार बार मैं बोल रही हूँ इस चीज़ को, ठीक है। इस तरह से पढ़नी है आपको एनसीईआरटी। देखो बहुत सारे बच्चे हैं कैसे पढ़ते हैं, पूरी एनसीईआरटी को रंग दिया है, है ना, मोहे रंग दो लाल, सुना है ना गाना, तो एनसीईआरटी आपसे यही बोलती है मोहे रंग दो लाल, है ना। तो जो छोटे छोटे बच्चे, प्यारे प्यारे बच्चे, क्या करोगे, एनसीईआरटी को एकदम कलर कर देना है पढ़ पढ़ के। ऐसा नहीं है कि सिर्फ रंगना ही है, क्या करना है, सिर्फ इसको बहुत अच्छे से देखो किस तरह से हाईलाइट है चीजें, लाइन टू लाइन चीजें हाईलाइट है, ठीक है। सब अच्छे ऐसे ही पढ़ते हैं, ऐसे ही स्कोर करते हैं। चीजें आपने पढ़ी, ठीक है, ये डायग्राम पढ़ा, इसके बारे में जो भी पढ़ा आपने, ठीक है, उसको साइड में लिख लो। नहीं है स्पेस, स्टिकी नोट्स आते, देख रहे हो ना ये स्टिकी नोट्स, स्टिकी नोट्स लगा लो, यहाँ पर लिख लो। यही तरीका होना चाहिए आपके पढ़ने का, ठीक है। कोई भी चीज़ पढ़ी है उसको हाईलाइट कर दो। फिर होता क्या है ना, जब आप रिवाइज करने बैठते हो तो रिवीजन के टाइम पर बेटा चीज़ें हमें एक कंजर्व वे में मिलती है। ऐसा नहीं होता कि आपको ये कॉपी भी खोलनी है, ये बुक भी खोलनी है, ये भी खोलना, अलग अलग कंटेंट लिखा है, तो एक ही जगह पे सारा कंटेंट रहता है, हाईलाइट्स रहता है, तो नज़र पड़ती है हमारी। जितनी बार हम एनसीईआरटी पलटते हैं हमारी नज़र पड़ती है, तो हम देखते हैं, हम समझते हैं, कोई पॉइंट छूटता नहीं है। तो इसीलिए कलर पेन्स का यूज़ करें, स्टिकी नोट्स का यूज़ करें और इस तरह से आपको एनसीईआरटी पढ़नी। देखो एक भी लाइन नहीं छूटी है, सारी की सारी लाइन इंपॉर्टेंट है। तो हर एक वर्ड वहाँ क्यों है, क्यों लिखा है, क्या मतलब है। इवन कोई इंग्लिश के भी वर्ड्स होते हैं तो उसका भी मतलब देखना है, क्वेश्चंस बन जाते हैं। इस तरह से डीपली आपको एनसीईआरटी पढ़नी है, डायग्राम्स देखना है और क्या करना है, देखो इधर, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बेटा, जब आप थ्योरी पढ़ते हो ना तो थ्योरी में क्या होता है, कुछ करेक्शंस हैं। क्या है, कुछ करेक्शंस हैं एनसीईआरटी में, लगभग हर चैप्टर में कुछ ना कुछ करेक्शंस है। तो बच्चों को होती है कंफ्यूजन कि ये पढ़ा था, यहाँ तो इसका आगे मतलब ये लिखा है, ठीक है। तो डरना नहीं है, घबराना नहीं है, एनसीईआरटी में कुछ करेक्शंस हैं। जब आप लेक्चर्स अटेंड करते हो तो टीचर्स आपको बताते हैं, जैसे अब पढ़ोगे अगर आप मुझसे तो आपको बताया जाएगा कि यहाँ पर ये करेक्शन है। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे बताऊं, देखो बेटा यहाँ पर आपको यहाँ पर लिख दिया है जो आपका चैप्टर है breathing and exchange of gases, यहाँ पर लिख दिया है आपका ब्रीदिंग और रिस्पिरेशन को दोनों सेम लिख दिया, जबकि आपको पता है बेटा ब्रीदिंग और रिस्पिरेशन सेम तो है नहीं, है ना। ब्रीदिंग तो क्या है, सिर्फ एक्सचेंज ऑफ गैसेस है, और रिस्पिरेशन तो उसमें एक स्टेप होती है, ब्रीदिंग तो एक स्टेप होती है रिस्पिरेशन में, मतलब ऑक्सीजन को यूटिलाइज करके ऑक्सीडेशन करके आपका एनर्जी बनाना, बट यहाँ पर सेम लिखा है। जस्ट अगर आप आगे थोड़ा सा दो तीन पन्ना पलटोगे, यहाँ पर ये पॉइंट्स लिखे हैं और यहाँ पर बोला है ब्रीदिंग और पल्मोनरी वेंटिलेशन, और वेंटिलेशन प्योरली एक्सचेंज होता है, समझ में आया? तो ब्रीदिंग को वेंटिलेशन भी कह रहे हैं और एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग इसको रेस्पिरेशन भी कह रहे हैं, समझ में आया? तो अक्सर मान लो असर्शन रीजन में इस तरह से क्वेश्चन बन गए, आपको पता है कि एनसीईआरटी में करेक्शन है, ऑल्दो आप आंसर क्या दोगे जो एनसीईआरटी में लिखा है, ये बात हमेशा ध्यान रखना। सही कॉन्सेप्ट समझो, जो चीज़ें गलती हैं यहाँ पर उसका सही कॉन्सेप्ट क्या है टीचर आपको बताता है, है ना। जब आप लेक्चर्स लेते हो तो आपको पता चलता है, ठीक है। लेकिन आपको आंसर या टिक वही लगा के आना है neet में जो आपकी एनसीईआरटी कह रही है। पढ़ते टाइम कंफ्यूजन होता है, उसके लिए सही चीज़ें समझनी है। और वैसे भी भाई आप कल को डॉक्टर बनोगे, सही कॉन्सेप्ट क्या है तब पता तो चलना चाहिए ना, समझ में आया? बट हमें सिलेक्शन लेना है तो हम neet के अकॉर्डिंग ही क्या देंगे, आंसर्स देंगे, ठीक है। तो ये कुछ करेक्शंस हैं। अब बेटा अगर हम बात करें जो समरी वाला देखते हो आप, समरी वाला पोर्शन देखते हो ना, समरी तक आपको बहुत अच्छे से पढ़नी है। क्यों? क्योंकि समरी में भी कुछ ऐसी चीज़ें दी है जो आपके चैप्टर में नहीं है, और फिर आप चैप्टर पढ़ के चले जाते हो और आप बोलते हो आउट ऑफ एनसीईआरटी। भाई एनसीईआरटी में ही तो लिखी है समरी, तो समरी भी जो लिखा है पूरा आपका एनसीईआरटी में ही कवर हो रहा है, ठीक है। क्वेश्चन आंसर्स दिए हैं, ठीक है। जैसे अगर इसी चैप्टर का बात करें तो दो तीन डिजीज दी है, ठीक है, अस्थमा है, ऑक्यूपेशनल डिजीज है, ये सारी चीजें हैं। हाइपोक्सिया के बारे में कुछ भी नहीं दिया, बट पूछते हैं क्यों? क्योंकि जब आप क्वेश्चन आंसर देखते हो तो वहां हाइपोक्सिया का जिक्र है। तो इस लेवल पे आपको एनसीईआरटी, मैं आपको ये बता रही हूँ एनसीईआरटी किस तरह से पढ़नी है, ठीक है। तो इतनी डीपली एनसीईआरटी पढ़नी है। अभी मैं जो समरी वाला पॉइंट बोल रही थी, देखो बेटा, ठीक है, अगर हम समरी को देखें तो ये एक समरी का स्क्रीनशॉट है, है ना। समरी में से अब देखो स्ट्रोक वॉल्यूम आपको पता है, बट समरी में लिखा है इसका दूसरा नाम बीट वॉल्यूम। तो जब लेक्चर्स लेते हैं तब ये चीज़ बताई जाती है हमें, ठीक है, कि स्ट्रोक वॉल्यूम को बीट वॉल्यूम भी कहते हैं। अब एक मिला ना एक पॉइंट। अब अगर ये आ जाए किसी बच्चे ने समरी नहीं पढ़ी तो वो क्या सोचेगा, out of NCERT, but nothing is from out of NCERT, सारी चीज़ें एनसीईआरटी से ही रहती है, ठीक है। तो फिर से एनसीईआरटी के हाथ जोड़ के उसको पढ़ाई करनी है, एक एक लाइन, समरी, डायग्राम्स सब कुछ अच्छे से पढ़ना है। जो करेक्शंस हैं उसको भी ध्यान रखना, अलग से उसके लिए अलग से स्टिकी नोट्स लगा लो कि ये करेक्शन है, इसको ध्यान रखना है। आंसर वही देना है जो neet में, जो आपकी एनसीईआरटी में लिखा है, समझ में आया ना। जैसे अगर एक करेक्शन और बोलो, यहाँ पर लिखा है एंड ऑफ सिस्टोल, जबकि होना चाहिए क्या, एंड ऑफ डायस्टोल। तो ऐसी चीजें हमें ध्यान रखनी है, सही कॉन्सेप्ट्स को ध्यान रखना है। जैसे ये करेक्शन है आपका, यहाँ पर स्पर्मिएशन की डेफिनेशन गलत लिखी है, रिलीज ऑफ सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल लिख दिया है जबकि ल्यूमेन में आता है, समझ में आया ना। तो ऐसे बहुत सारे करेक्शन है। ये कब सीखते हैं, जब हम लेक्चर लेते हैं। यहाँ भी करेक्शन है, समझ में आया? तो ऐसे अलग अलग करेक्शंस हैं, बट आपको ध्यान रखनी चीजें। तो पहला पॉइंट क्या बोला मैंने आपको, डायग्राम्स, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या मैंने आपको बोला, ठीक है, आपको लाइन टू लाइन हाईलाइट करते हुए एनसीईआरटी को पढ़ना है, ठीक है। तीसरा पॉइंट क्या बोला, समरी भी स्किप नहीं करनी है। जो क्वेश्चंस दिए हैं वो क्वेश्चंस में कोई नया वर्ड तो नहीं मिल रहा है, उसको भी स्किप नहीं करना है। तो डायग्राम, समरी, ठीक है, लाइन टू लाइन एनसीईआरटी, अच्छे से एक्सप्लेनेशन, समरी भी पढ़नी है, क्वेश्चंस भी पढ़ना है। समझ में आया ना। नेक्स्ट अगर अब आप देखो किस तरह से पढ़ना रहता है बेटा, इस तरह से चीज़ों को अगर आप बहुत थ्योरेटिकल वे में पढ़ोगे तो याद नहीं कर पाओगे। तो हमें क्या करना है, सिंपली फ्लो चार्ट्स बना के पढ़ना है, ठीक है। फ्लो चार्ट्स जब हम बनाते हैं ना तो कॉन्सेप्ट स्ट्रांग भी होता है, चीज़ें याद या ध्यान में जल्दी रहती है, मेमोराइजेशन पावर बढ़ जाती है। इस, ये सारा खेल किस चीज़ का हो रहा है कि आप पढ़ कितना रहे हो वो तो ठीक है, बट आपको एग्जाम टाइम जब प्रेशर पड़ रहा है तो मेमोराइज कितना कर पा रहे हो, कितनी चीज़ें ध्यान है। क्योंकि जब हम ऑपरेशन करते हैं तो जो पढ़ा है वो उस प्रेशर में, उस डर में, उस प्रेशर में ध्यान कितना रहता है, कैसे चीज़ों को अप्लाई कर रहे हैं, वो रखता है मायने हमारी पढ़ाई, ठीक है। तो फ्लो चार्ट्स बना के पढ़ो, चीज़ें आसान हो जाएगी। एनसीईआरटी में बहुत सारे और बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। जितने भी चैप्टर्स, अबाउट 38 चैप्टर्स, सारे सारे सब चैप्टर्स के अलग से एग्जाम्पल्स लिख लो कि ये चैप्टर है, ठीक है, डाइजेशन इसमें ये ये एग्जाम्पल है, ठीक है, रिस्पिरेशन है ये एग्जाम्पल है, रिप्रोडक्शन है ये एग्जाम्पल है। तो ऐसे अलग से आप एग्जाम्पल के देखो ना, टेबल बनी हुई है कि इस चैप्टर में ये एग्जाम्पल है, अलग से सारे कंटेंट आपके पास होगा, प्रॉपर फ्लो चार्ट्स का होगा, प्रॉपर डायग्राम्स का होगा, एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल से बहुत क्वेश्चन बनते हैं। तो ये इस तरह से हमको इफेक्टिव पढ़ाई करनी है, ठीक है बेटा। नेक्स्ट अगर हम देखें कुछ बुक्स, अब भाई कितना भी पढ़ाई कर लो, कितना भी पढ़ाई कर लो, जब तक क्या करोगे, क्वेश्चन नहीं करोगे, थ्योरी कैसे क्लियर होगी, है ना। अगर आप चाहो कि बैठ जाओ याद करने और हमें थ्योरी याद करनी है, आज हमें पूरा कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम याद करना है फिर हम क्वेश्चन करेंगे, ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना है कि रटने का अलग से टाइम निकालो, आप एक बार लेक्चर ले लो, चीज़ें समझ ली, गो थ्रू कर लो और फिर बैठो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन लगाने पे। कोई चीज़ अगर स्किप होती है वहाँ पर तो दोबारा एक बार देख लिया, दोबारा क्वेश्चन लगाओ। अगर ऐसा चाहोगे कि हम पूरा याद कर लें इसको अच्छे से फिर बाद में क्वेश्चन लगाएंगे, कभी नहीं होगा। समझ में आया? और भी तो दो अच्छे सब्जेक्ट्स हैं, फिजिक्स और केमिस्ट्री, है ना। तो याद करने का सेंस मत लगाना, क्वेश्चंस पे फोकस करना। जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना, 100 क्वेश्चन, 150 क्वेश्चन, एक चैप्टर पढ़ा या फिर एक कंटेंट पढ़ा, जैसे मान लो हार्ट पढ़ा, एनाटॉमी ऑफ हार्ट, उस पे बेस्ड 100-150 क्वेश्चन जितने आपसे एक दिन में हो रहे हैं, मिनिमम 100 क्वेश्चन तो लगाओ, अपने आप वो टॉपिक आपको याद हो जाएगा। और वही सही तरीका है। चार कॉन्सेप्ट और पता चलेंगे आपको जब आप क्वेश्चन लगाओगे। समझ में आए ना? तो ये तरीका होना चाहिए। याद करने का अलग से टाइम निकालोगे, चीज़ें कभी नहीं ध्यान रहेगी। क्वेश्चंस पे फोकस करना है, ठीक है।
बुक्स हैं कुछ, जैसे सिंगेज है जो मैं प्रेफर करती हूँ, आपको बता रही हूँ, सिंगेज है, ठीक है, डॉक्टर अली है, ठीक, और आपकी एमटीजी, ऐसी कुछ बुक्स हैं, वो क्या हैं, बहुत यूजफुल होती हैं, क्वेश्चंस बनते हैं, क्वेश्चंस बहुत सारे मिलते हैं, और आपकी एनसीईआरटी तो है ही, ठीक है। और क्वेश्चन लगाने का तरीका क्या होता है बेटा, चार ऑप्शन दिए हैं, अगर मैच द फॉलोइंग है तो हम एलिमिनेशन मेथड से करते हैं, ठीक है। चार ऑप्शन है, कोशिश करो अगर एलिमिनेशन मेथड से हो रहा है तो बाकी एलिमिनेट कर दो, टाइम बचता है इससे, ठीक है। पर जब आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो चारों जो गलत है वो क्यों गलत है और जो सही है वो क्यों सही है, ये क्यों सही बोला गया है ना। तो ऐसे करोगे तो एक क्वेश्चन से चार कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होंगे, चार ऑप्शंस होते हैं ना, ये तरीका है। तो क्वेश्चंस पे बहुत ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। फिर से मैं बोलूँ आपको NCERT line to line highlight करके अच्छे से पढ़ डालनी है, ठीक है। समरी भी नहीं छोड़नी है, डायग्राम्स को बहुत अच्छे से देखना है, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस लगाने हैं, शॉर्ट नोट्स बनानी है, खुद की नोट्स बनाना प्रेफर करो, ठीक है। फ्लो चार्ट में नोट्स बनाओ, टॉपिक पढ़ लिया, आंख बंद करो और ध्यान करो क्या पढ़ा है हमने, उसका फ्लो चार्ट बनाओ कि हाँ भाई यहाँ से यहाँ हो रहा था, लेफ्ट लंग से, फिर लेफ्ट आपका लेफ्ट वेंट्रिकल है, फिर आपका एरोटा में जा रहा था, फिर बॉडी टिश्यू में, इस तरह से आपको हर एक चीज़ का फ्लो चार्ट बना के विजुलाइज करना है, मेमोराइज करना है, इमेजिन करना है। जब आप किसी भी चीज़ को पिक्चर के फॉर्म में देखते हो वो चीज़ हमेशा ध्यान रहती है, है ना। तो इस तरह से आपको पढ़ाई करना है, ठीक है। ये कुछ बुक्स हैं, इनको रेफर करना, ठीक है। एनसीईआरटी है, इनको रेफर करना। बाकी कोई भी लेक्चर आप ले रहे हो, ठीक है, उसमें भी आपको प्रॉपर डीपीपीज मिलती होगी, है ना। क्लियर है? तो ये होनी चाहिए एक स्मार्ट तरीका, इस तरह से आपको एनसीईआरटी को समझना है, कोई भी चीज़ नहीं छोड़नी है, समझ में आया? बाकी मैं तो आपको यूट्यूब में सारा का सारा कंटेंट डिलीवर करने की कोशिश करती हूँ, करती ही हूँ, ठीक है। ह्यूमन रिप्रोडक्शन पढ़ाया मैंने, हेल्थ स्टार्ट किया है, तो जितना भी कंटेंट है जो समझना चाहिए, जो आता है जिसमें से क्वेश्चन, सब कोशिश करते हैं हम आपको डिलीवर करने की। बट उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है बेटा, वहाँ तो चीज़ें डिलीवर कर दी, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपके जो डाउट्स आ रहे हैं, कि आपने पढ़ तो लिया बट कुछ क्वेश्चन पूछना है आपको, जो डाउट्स है वो क्लियर कैसे होगा, ठीक है। तो इसके लिए बेटा हम आपके लिए लेके आए हैं अपनी पेड बैचेस, ठीक है। तो हमारी पेड बैचेस हैं जिसमें अभी ऑफर चल रहा है। क्या ऑफर है? रक्षाबंधन का ऑफर है, ठीक है, 28 से 30। तो अभी आपके पास एक दिन है, ठीक है। उस पर जाके आप 11% ऑफ भी चल रहा है आपके लिए, स्पेशल 11% ऑफ चल रहा है। कोड आप लगा देना कि जो कोड यहाँ लिखा हुआ है सारी चीज़ें मेंशन कर देना आप, ठीक है। राखी कोड यूज़ कर लेना। कोई भी इंक्वायरी चाहिए बेटा, ये तीन नंबर हैं, इन तीनों नंबर में से कहीं पे भी कॉल कर लेना, आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी। तो बहुत अच्छा बेनिफिट है, ठीक है, आप बहुत अच्छे से पढ़ सकते हो। चीज़ें आपको यूट्यूब पे डिलीवर तो होती है, बट बेटा सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आपके डाउट्स क्या है।
उससे भी इम्पॉर्टेंट होता है कि बच्चे की काउंसलिंग, कि वो जो पढ़ रहा है वो सही डायरेक्शन में पढ़ रहा है कि नहीं, तरीके से पढ़ाई हो रही है कि नहीं हो रही, ठीक है, और क्या अच्छा इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। तो एक काउंसलिंग जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है, और जो आपके डाउट सेशंस हैं, जो आपके डाउट्स आते हैं, या जो बच्चे वैसे भी कि मैम ऐसे कैसे पढ़ें, ये चीज़ हो रहा है, ये चीज़ प्रॉब्लम आ रही है, ये तभी होगा जब टीचर स्टूडेंट का इंटरेक्शन होगा, जो बेटा यूट्यूब पे इतने क्राउड में पॉसिबल नहीं होता। तो कंटेंट तो मिलता है आपको, बट जो इंटरेक्शन सबसे मेन होता है बेटा, वो चीज़ नहीं हो पाती, ठीक है। तो हम अपने यहाँ पर पूरा कोशिश करते हैं कि पर स्टूडेंट पे प्रॉपर ध्यान जाए, प्रॉपर अटेंशन जाए, ठीक है। एक एक बच्चे के डाउट सॉल्व होते हैं, बच्चों को डीपीपीज मिलती है, हर संडे टेस्ट होता है ताकि बच्चे भी इवैल्यूएट करें अपने आप को और टीचर भी समझे कि बच्चे राइट डायरेक्शन में तैयारी तैयारी कर रहे हैं या नहीं, है ना। तो ये कुछ तरीके हैं, ठीक है। तो बहुत अच्छा मौका है, ठीक है। आपको 11% ऑफ भी मिल रहा है, तो आप बिल्कुल देखना है इसको, ठीक है, समझना। और अगर कुछ बच्चे हैं बेटा जो आप ट्वेल्थ वाले हैं, ठीक है, जो ट्वेल्थ के लिए देख रहे हैं, ठीक है, ट्वेल्थ वाले भी हैं, उनके लिए भी बहुत सही है, ठीक है। तीनों सब्जेक्ट्स हम पढ़ाते हैं अपनी पेड बैचेस में, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो। तो पेड वाले जो आपके ट्वेल्थ वाले बच्चे हैं वो भी इसको ले सकते हैं। सारी चीज़ सेम है, same code, same offer, same numbers, ठीक है, सब चीज़ें, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें होती है, आप देख सकते हो क्या क्या होता है। नोट्स प्रॉपर मिलती है, ठीक है, प्रॉपर शीट्स मिलती है, सारे कॉन्सेप्ट्स को एनालाइज कराया जाता है, ठीक है। काउंसलिंग होती है बच्चों बेटा की, और क्या होता है, एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छे तरह से होता है जो भी कंटेंट है आपका, ठीक है। दूसरा है आपके डीपीपी डिस्कशन होते हैं, डाउट डिस्कशन होता है, शीट्स मिलती है, टेस्ट होता है, बहुत सारी चीज़ें। तो बिल्कुल ऑफर को मत जाने दें, ठीक है, तुरंत जाएं और इस पे आके अपना लॉगिन करें, ठीक है, तुरंत जाके इस क्लासेस को आप अटेंड करें, लें। तो <clears throat> मिलते हैं बेटा, होप सो आपको समझ में आया होगा कि चैप्टर को पढ़ना कैसे है, ठीक है, क्या क्या करना है, क्या क्या नहीं करना है, ठीक है। सबसे इम्पॉर्टेंट है सेल्फ कॉन्फिडेंस, ठीक है, जो पढ़ा है अच्छा पढ़ा है, और पॉजिटिव थिंकिंग से काम करना है, ठीक है। बाकी तरीका आपको मैंने आपको बता दिया, ठीक है। और अच्छे से पढ़ना चाहते हो तो मिलेंगे पेड बैचेस में। Okay, thank you so much.